Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank YouTube channel पर। आज हम लोग जनरल इंग्लिश का एक और टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, that is synonym and antonyms. आपको पता है आपके एग्जाम में एक या दो नंबर के इनमें से क्वेश्चंस आपके आते ही आते हैं। वोकैब का जो सेशन मैंने लास्ट में लिया था उसमें भी आपको थर्टी प्लस इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज कराए थे विद साइनोनिम एंड एंटोनिम्स, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम में क्रूशियल रोल प्ले करते हैं। तो इसमें एक क्वेश्चन में आपको चार से पांच वोकैब आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है भाई। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का ये session on general English synonym and antonyms topic रहेगा। ये आपके अपकमिंग एग्जाम्स जितने भी हैं jkssb के सबके लिए रहने वाला, क्योंकि आपको पता है भाई जनरल इंग्लिश आपके सिलेबस में कोई भी एग्जाम हो उसके सिलेबस में रहता ही रहता है। और जनरल इंग्लिश का जो सिलेबस है, जो पोर्शन है, वो सभी एग्जाम्स का आपका कॉमन ही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जनरल इंग्लिश की मैं अपने चैनल पे प्लेलिस्ट बना दूंगा, वहां से जाके आप वन बाई वन सारी वीडियोस देख के अपना रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। चलो इसकी भी पीपीटी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप सारी की सारी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। वहां पिन कमेंट में व्हाट्सएप चैनल होगा, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी ये वेरियस सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, यहाँ भी आप एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। चलो आ जाओ क्वेश्चन फर्स्ट पे। यहाँ क्या बोला गया आपको, In the following question, a word is given, choose the option that is most similar, okay, or nearest in the meaning of given word. मत, मतलब कि आपको साइनोनिम बताना है यहाँ पे किस वर्ड का, that is hiatus का। <clears throat> ओके, हियाटस का साइनोनिम क्या होता है, uphill task, distinct place, fading memory या फिर गैप। पहली चीज आपको क्या पता होना चाहिए इस क्वेश्चन में कि भाई हियाटस का मीनिंग क्या है। हियाटस का मीनिंग आपको पता होगा तभी ना आप इसका सिमिलर वर्ड ढूंढ पाओगे कि हाँ भाई इसका मीनिंग सिमिलर या फिर नियरेस्ट वर्ड ये है। हियाटस होता क्या है, हियाटस का मतलब होता है पॉज लेना, ओके, पॉज लेना या फिर ब्रेक लेना, ठीक है। किसी भी काम को करते हुए जब आप क्या करते हैं, पॉज लेते हैं या फिर ब्रेक लेते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, हियाटस। क्लियर है भाई, ओके। अब यहाँ पे हम लोग देखें कि पॉज या ब्रेक, तो यहाँ पे आपको कौन सा सिमिलर वर्ड दिख रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें अप हिल टास्क, इसका मतलब क्या होता है कि कुछ डिफिकल्ट काम, ओके, क्या करना, डिफिकल्ट काम, तो ये तो हमारा नहीं होगा साइनोनिम इसका। क्लियर है। नेक्स्ट आपकी बात करें तो डिस्टिंक्ट प्लेस, ये क्या होता है भाई, यहाँ पे डिस्टिंक्ट प्लेस की आपकी बात करी गई है कि कोई प्लेस है जो आपसे क्या है, वेरी फार, ठीक है, तो ये भी आपका नहीं होने वाला। यहाँ पे फेडिंग मेमोरी क्या होता है आपका, डिक्लाइनिंग मेमोरी जिसको आप बोलते हैं, ठीक है, जिसमें आप क्या कर रहे होते हैं, आपको जो मेमोरी है, जो याददाश्त है आपकी, वो कमज़ोर हो रही है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, fading memory, okay, declining memory आप इसको कह सकते हैं। ये भी हमारा हो गया खत्म। Next one is gap. Gap क्या है ये, ये क्या आपको शो करता है भाई, स्पेस या फिर इंटरवल, ओके, शोज स्पेस और इंटरवल, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर, क्योंकि हमें सिमिलर वर्ड पूछा था तो गैप हमारा सिमिलर वर्ड है हियाटस का। ओके, ऑप्शन डी हो जाएगा correct answer for this particular question. Correct, ठीक है भाई। एक क्वेश्चन में हम लोगों ने चार ऑप्शंस प्लस एक वर्ड, पाँच वोकैब हमने यहाँ पे सीख लिए। ठीक है, ऐसे ही हम लोग आ, आ, सारे सेशंस में करते हैं, हर एक ऑप्शन को डिस्कस करते हैं विद एक्सप्लेनेशन, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ते हैं, चाहे वो जीके हो, चाहे इंग्लिश हो, साइंस हो या फिर इकोनॉमिक्स हो। क्लियर। चलो आ जाओ क्वेश्चन सेकंड पे। यहाँ पे भी आपसे most similar and nearest word पूछा है, किसका? ऑब्सक्योर का। यस, बताओ भाई, ऑब्सक्योर का साइनोनिम आपके पास क्या होगा? अननोन, नेग्लेक्टफुल, ओकेजनली या फिर वो ओल्ड। यस, यहाँ पे अगर आप हम बात करें भाई कि ऑब्सक्योर होता क्या है, ऑब्सक्योर का मतलब क्या है, मतलब कि अननोन या फिर आ, हाँ अननोन, ठीक है, या फिर आप इसको कह दो अनक्लियर। जो चीज़ आपको क्लियर नहीं है तो वो क्या होता है, ऑब्सक्योर। ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, अननोन या फिर अनक्लियर, वो हमारे पास क्या होता है, ऑब्सक्योर होता है। यहाँ पे अभी तो आपको फिलहाल आंसर मिल गया है आपका ऑप्शन ए, क्लियर, अननोन ही है हमारे ये करेक्ट आंसर। ठीक है, तो हाँ अननोन हो गया, ये हमारा हो जाएगा क्या आंसर करेक्ट। ठीक, नेक्स्ट आ जाओ अब हमारे पास नेक्स्ट, यहाँ नेक्स्ट वर्ड दे रखा है क्या, नेग्लेक्टफुल। नेग्लेक्टफुल क्या होता है भाई, काइंड ऑफ लेजी। ठीक है, लेजी, लेजी पना जो होता है ना बंदे का, तो उसको क्या बोलते हैं, ये बड़ा ही नेग्लेक्टफुल आदमी है, या फिर केयरलेस। ओके, ये आता है नेग्लेक्टफुल। ओकेजनल आप सभी को पता है ओकेजनल क्या होता है, अनस्टेडी। ठीक है, मतलब ओकेजनली, कभी कभी, तो वो क्या होता है आपके पास अनस्टेडी होता है, आ, या फिर आप बोल सकते हो हम्म, आ, इसको इर्रेगुलर। यस, हाँ इर्रेगुलर भी आप इसको कह सकते हैं, इर्रेगुलर। ठीक है, तो ये क्या होता है आपके पास ओकेजनली। ओल्ड तो आपको पता है भाई, जो यंग नहीं है बंदा वो क्या है, ओल्ड है। ओल्ड एज के साथ जैसे बढ़ते बढ़ते जाएगा बंदा तो वो ओल्ड होता जाता है, तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ हमारा करेक्ट आंसर। ऑब्सक्योर का साइनोनिम हो जाएगा अपने पास अननोन। क्लियर है, चलो आ जाओ भाई क्वेश्चन थर्ड पे। थर्ड क्वेश्चन में भी आपको most similar and nearest that is synonym पूछा गया है किसका, स्पाउन का। ओके, स्पाउन। ऑप्शन ए है आपके पास create, option B counterfeit, option C fake, option D falsify या ऑप्शन ई कॉपी। यस, क्या होना चाहिए हमारा इसका करेक्ट आंसर? पहली चीज आपको पता होना चाहिए भाई क्या, that is spawn चीज क्या है, मतलब कि आपको या तो प्रोड्यूस करना, ओके, या तो डिपॉजिट करना, या तो डिपॉजिट करना, किसको भाई, एग्स को। ये क्या होता है हमारे पास, स्पाउन। ठीक है, ये आपको याद रखना है। स्पाउन का मतलब क्या हो गया, या प्रोड्यूस करना या फिर डिपॉजिट करना, किसको, एग्स को। क्लियर, ओके। अब नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास क्रिएट। क्रिएट का क्या मतलब होता है भाई, किसी को बनाना, to make something. Okay, create का क्या मतलब होता है कि भाई हाँ कुछ नया करके दिखाओ, कुछ बना के दिखाओ किसी चीज में से, टू मेक समथिंग, ठीक है, make something out of giving thing. Okay, जो आपको दिया गया है आपको क्या बोल, उसमें से कुछ बनाना है तो उसको हम क्या बोलते हैं भाई, ये क्रिएट करके दिखाओ। जैसे आप, अ, को ग्राफ दे दें, ठीक है, तो हम बोले भाई चलो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करके दिखाओ हमें डिमांड एंड सप्लाई की, तो वो क्या आपने किया, क्रिएट किया। क्लियर है। नेक्स्ट आ जाएगा काउंटरफीट। काउंटरफीट क्या होता है भाई, देखो ये होता है क्या, बनाना किसी इमिटेशन की समथिंग एल्स, कुछ सोच के अलग से, बट, अ, उसकी जो इंटेंशन है वो डिसीव आपको अलग हो जाए, तो उसको हम बोलते हैं काउंटरफीट। ठीक है, ये आपको याद रखना है, with an intention to deceive. Clear, उसको हम बोलते हैं काउंटरफीट। फेक की क्या होता है, फेक जो आपका सही, अ, रियल नहीं होता, that is not real, या फिर आप इसको बोल सकती हो not genuine. Okay, तो वो क्या हो जाता है अपने पास, that is fake. Falsify, falsify to make, okay, to make someone wrong, या फिर, अ, हाँ, और to prove someone wrong. Okay, किसी को गलत ठहराना, किसी को गलत प्रूव करना, उसको हम बोलते हैं फॉल्सीफाई। कॉपी, तो कॉपी का मतलब क्या होता है भाई, टू इमिटेट। ओके, किसी को इमिटेट करना वो क्या होता है, कॉपी करना। क्लियर। तो आपका स्पाउन क्या होता है, प्रोड्यूस करना, डिपॉजिट करना एग्स को, और यही चीज़ आपको यहाँ पे क्या है, किसी चीज़ को बनाना किसी चीज़ में से, तो वो क्या है आपके, आप क्रिएट। स्पाउन का साइनोनियम हो जाएगा आपके पास क्रिएट। क्लियर है, याद रखना ये आपने स्पाउन, क्रिएट। ओके, चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है again most similar and nearest. ठीक है, सेज इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। Sage option wise man, tale, era या फूल। यस बताइए भाई, सेज का साइनोनियम क्या होने वाला है? यस देखो भाई, फूल का मतलब आपके पास क्या होता है, इम्प्रूडेंटली। ओके, इम्प्रूडेंटली मतलब क्या हुआ भाई इसका, है अ पर्सन और animal acting in a silly way. ठीक है, जो भी बंदा आपका सिली वे में एक्ट कर रहा हो उसको हम क्या बोलते हैं भाई, ये बड़ा फूल है। ठीक है, एरा क्या होता है ये सभी को पता है, very long period. Okay, very long period of history.
Okay, very long period of history और इवेंट, किसी भी इवेंट का बहुत लंबे समय जो है उसको हम एरा बोलते हैं, ठीक है। अब टेल क्या होता है, ये क्या होता है आपके पास, फिक्टिशियस या फिर आ, आपके पास ट्रू स्टोरी, उसको हम बोलते हैं क्या, फिक्टिशियस। कोई भी कहानी हो ना आपके पास तो उसको हम बोलते हैं क्या, टेल। आज एक टेल सुनाई भाई, टेल मतलब कि स्टोरी, चाहे वो फिक्टिशियस हो चाहे वो रियल हो, या फिर वो इंटेंशनली झूठ बोला गया हो, उसको हम टेल बोलते हैं। क्लियर। अब नेक्स्ट आपके पास क्या है भाई, वाइस मैन। वाइस मैन क्या है, वंडरफुल इनसाइट या फिर वंडरफुल लर्निंग किसी से, वाइज मैन उसको बोलते हैं। हाँ भाई ये बहुत ग्रेट पर्सनैलिटी है, वाइज मैन है यार ये, uh, इसके इससे कुछ सीख सकते हैं हम, तो उसको हम क्या बोलते हैं, वाइज मैन, ठीक है। A man of, okay, a man of wonderful insight, okay, ये आपको याद रखना है, वाइज मैन, ठीक है। तो अब भाई सेज क्या होता है, जैसे ही मैं आपको इसका मीनिंग बताऊंगा तो आप लोग यहाँ पे खुद ही बता दोगे। प्रूडेंट, ठीक है। इम्प्रूडेंट मैंने आपको यहाँ पे क्या बताया था भाई, that is fool. फूल का आपका एंटोनियम क्या होता है, सेज। सेज मतलब के प्रूडेंट, प्रूडेंट मतलब के वाइज मैन, सिंपल। तो आपके पास यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, ठीक है भाई। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे अगेन सिमिलर क्लोजेस्ट मीनिंग पूछा गया है आपके गिवन वर्ड का। गिवन वर्ड है आपका प्लम्प। यस, प्लम्प का आपने क्या बताना है, सिनोनिम बताना है। डिजायर्ड, ब्यूटीफुल, डेलिकेट, एक्सपेंसिव या फैट। यस बताइए भाई। पहली चीज आपको प्लम्प का मीनिंग पता होना चाहिए, ठीक है। तो प्लम्प होता क्या है, एक फुल राउंड शेप में कुछ हो जो आपकी, जो आपको प्लीज कर रहा हो, प्लीजिंग फॉर्म में हो कुछ, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्लम्प, ठीक है। Full round, okay, full rounded shape, full rounded shape जिसकी हो और वो आपको क्या कर रहा हो, प्लीज कर रहा हो, ओके, प्लीजिंग फॉर्म में हो आपको वो, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्लम्प, प्लीजिंग फॉर्म में हो जो, ठीक। चलो आजा भाई, डिजायर। डिजायर क्या होता है कि कोई स्ट्रॉन्ग विश हो किसी के, कि भाई ये मेरा डिजायर है, ये मुझे करना ही करना है, मेरा ये डिजायर है, मुझे फाइनेंस सब इंस्पेक्टर बनना ही बनना है भाई। क्लियर है क्या, किसी की स्ट्रॉन्ग विश आप इसको कह सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट ब्यूटीफुल आपको पता ही है भाई, ठीक है, कोई एस्थेटिक चीज हो जैसे, ठीक है, एस्थेटिक चीज हो तो उसको हम क्या वाह यार what a beautiful थी, ओके। या फिर प्लीजिंग सेंस में किसी की तारीफ करना तो वो ब्यूटीफुल होता है, आप सभी को पता है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास डेलिकेट। डेलिकेट क्या होता है, ये फिर आपको या तो बहुत ही ज्यादा फाइन स्ट्रक्चर, ओके, किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा फाइन स्ट्रक्चर हो जिसका आप देखो, या फिर उसका टेक्सचर हो, फाइन स्ट्रक्चर या फिर फाइन टेक्सचर, तो उसको हम क्या कहते हैं भाई? भाई ये बहुत डेलिकेट चीज़ है, हाथ लगाएंगे तो ये टूट वूट ना जाए यार, ठीक है। तो ये होता है आपके पास डेलिकेट। क्लियर? ओके, नेक्स्ट आ गया आपके पास एक्सपेंसिव। एक्सपेंसिव क्या होता है भाई? यस, महंगा, ठीक है। एक्सपेंसिव और डिज़ायर जो है ये आपस में रिलेवेंट नहीं है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। Strong wish is different thing and expensiveness is different. Expensive मतलब कि महंगा। फैट आपको पता ही है क्या चीज़ है भाई, मोटापा। यहाँ पे अगर बात करें हम किसकी, फुल राउंडेड शेप क्या है, प्लीजिंग फॉर्म में, तो प्लीजिंग फॉर्म आपको यहाँ पे भी मिल रही है ना, फाइन स्ट्रक्चर फाइन टेक्सचर में क्या हो रहा है भाई, यहाँ पे आपको देख के क्या लग रहा है, वाह यार, छूने से कहीं इसको टूट फूट ना जाए मेरे हाथ से, इतनी अच्छी चीज़ है ये। तो that's why plump का आपका जो साइनोनिम होता है वो होता है डेलिकेट। क्लियर है? चलो बढ़ते हैं अब हमारे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। हाँ जी, चलो आ जाओ। अब आप, आपसे पूछा गया यहाँ पे एंटोनियम, अपोजिट मीनिंग पूछा गया आपके गिवन वर्ड का। नेक्स्ट वर्ड क्या है आपके पास, इंट्रीकेट। इंट्रीकेट का आपको बताना है क्या, that is antonym मतलब क्या, अपोजिट वाला वर्ड। आप बताइए भाई, इंट्रीकेट। इंट्रीकेट होता क्या है भाई? इंट्रीकेट का मतलब ही होता है आपको कॉम्प्लिकेट चीज, ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड। कोई भी चीज आपको कॉम्प्लिकेट करके बताया जाए तो आप उसको, वो आपके लिए क्या होगा, इंट्रीकेट होगा। तो that's why intricate complicated तो नहीं होने वाला ये, तो सिंपल। ओके, कॉम्प्लिकेटेड का एंटोनियम क्या होगा आपके पास, सिंपल। ऑप्शन बी हो जाएगा आपका correct answer for this particular question, ठीक है भाई। और जो बाकी अल्टरनेटिव हैं, जैसे आपके पास कलरफुल है या फिर गुड है, ये आपको यहाँ पे कहीं भी फिट नहीं हो रहे कॉम्प्लिकेट में, तो that's why ये भी आपके नहीं होंगे, ठीक है। चलो आ जाओ भाई, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया अगेन अपोजिट मीनिंग आपके गिवन वर्ड का, सैलिएंट। यस, सैलिएंट का आपसे पूछा गया है अपोजिट वर्ड। सैलिएंट का मतलब क्या होता है, पहले ये आपको पता होना चाहिए कि कुछ इंपॉर्टेंट, ओके, ये आपको याद रखना है, कुछ इंपॉर्टेंट या फिर आ, आ, आप इसको बोल सकते हो मोस्ट नोटिसेबल, ठीक है, मोस्ट नोटिसेबल चीज, इंपॉर्टेंट हो या फिर नोटिसेबल चीज हो गई, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सैलिएंट। अब इसका अपोजिट क्या होगा भाई, जो नोटिसेबल ना हो आपके पास, ठीक है। तो आपसे आ, क्या पूछा गया है यहाँ पे, एंटोनियम, अपोजिट वर्ड पूछा गया है। Yes, correct, okay, insignificant, central, convenient. Yes, देखो भाई सेंट्रल और कन्वीनियंट ये तो कहीं लिंक ही नहीं कर रहे आपको इसमें से कहीं, है ना। सेलिएंट इंपॉर्टेंट है नहीं है आपको, ये क्या, ये सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, इंपॉर्टेंट नोटिसेबल ये तो कुछ है नहीं ना। कन्वीनियंट ये चीज़ हमारे लिए बहुत कन्वीनियंट है, तो इसमें क्या है, ये, ये आपका इनसे कुछ लिंक नहीं बन रहा, तो ये तो आपके एंटोनियम नहीं होने वाले। इनसिग्निफिकेंट है आपका करेक्ट आंसर। क्लियर है? इनसिग्निफिकेंट आपका ऑपोजिट होता है। इनसिग्निफिकेंट क्या होता है? आ, कुछ अननोटिसेबल या फिर अनइम्पॉर्टेंट थिंग, तो उसको हम बोलते हैं इनसिग्निफिकेंट है भाई ये हमारे लिए, तो इसको हम क्या बोलेंगे, हमारा antonym of salient, salient. Okay, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, देखिए, choose the word which is opposite. Again आपसे एंटोनियम पूछा गया है थ्रिफ्टी का। ओके, थ्रिफ्टी का एंटोनियम आपने बताना है। ऑप्शंस क्लीन, रॉयल, वेस्टफुल या रेवरेंट। यस, सारे के सारे वर्ड्स बहुत ज्यादा प्यारे हैं, तो बताइए भाई आपको थ्रिफ्टी का एंटोनियम बताओ। देखो भाई थ्रिफ्टी क्या होता है, थ्रिफ्टी का मतलब होता है आपको किसी रिसोर्स को, ठीक है, किसको, रिसोर्स को या फिर पैसे को, मनी को यूज करना है किससे, यूज करना है केयरफुली, तो उसको हम बोलते हैं भाई क्या, थ्रिफ्टी। ओके, इसको क्या बोलते हैं हम, थ्रिफ्टी। तो अब बताओ यहाँ पे क्या होगा हमारा अपोजिट। यस, क्लीन नहीं होने वाला भाई, क्लीन तो साफ सफाई अच्छा है। रॉयल नहीं भाई, वेस्टफुल बिल्कुल भाई सही बात है। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, केयरफुली यहाँ पे काम कर रहे हैं, रिसोर्स हो चाहे वो पैसा हो, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वेस्ट हो रहा है अपने पास, तो यही है ना हमारे पास इसका अपोजिट वर्ड, तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे correct answer for this particular question. Clear है भाई, समझ आ रही है ना? चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट वर्ड सीखते हैं अब। यहाँ पे अगेन आपसे अपोजिट पूछा गया है affluence. Yes, next important word is affluence. Affluence का अपोजिट वर्ड आपको बताना है, that is antonym affluence. Yes, देखो भाई एफ्लुएंस क्या होता है आपके पास, जब आप, आ, आपके पास ये तो बहुत सारा पैसा हो या फिर आप बहुत ज़्यादा वेल्दी हो रहे हो, तो उसको हम बोलते हैं एफ्लुएंस। ठीक है, state of having a great money. Okay, state of having great money. Okay, और being very wealthy, being very wealthy, ये क्या होता है आपके पास, that is affluence. अब आप बताओ भाई इसका अपोजिट क्या होने वाला है। कंटिन्यूअस, पॉवर्टी, यहीं पे आपको मिल गया आपका आंसर।
ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है, बहुत, बहुत सारा पैसा है आपके पास भाई, आप तो वेल्दी आदमी हो यहाँ, ठीक है, तो यहाँ तो बिल्कुल ही आप गरीब हो गए, ठीक, तो आपके पास क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे correct answer. Antonyms of affluence is poverty. ठीक है, पॉवर्टी का एंटोनियम क्या होगा, that is affluence. Clear. चलो बढ़ते हैं अब हमारे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कंपल्शन। यस, अपोजिट मीनिंग बताना है, सेम आपको कंपल्शन का अपोजिट मीनिंग आपको बताना है। Constant, choice, skill, spontaneity. Yes, compulsion बताओ भाई। हाँ जी, देखो भाई, कंपल्शन क्या होता है, that is compulsory. कुछ चीज जो आपने कंपलसरी कर रखी हो कि ये तो आपको करना ही करना है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कंपल्शन। स्ट्रॉन्ग प्रेशर हो जिसपे कि ये तो आपके लिए क्या है, कंपलसरी है। ओके, स्ट्रॉन्ग प्रेशर, तो इसको हम बोलते हैं क्या भाई आपका कंपल्शन। अब आपसे पूछा गया है इसका अपोजिट मीनिंग क्या होने वाला है। कांस्टेंट, ठीक है, कांस्टेंट क्या होता है भाई, ये आपको लिमिटेशन होती है यहाँ पे, या फिर समथिंग लाइक रिस्ट्रिक्शन, लिमिटेशन और रिस्ट्रिक्शन आपको देखने को मिलता है, तो वहां पे हम क्या बोलते हैं, कांस्टेंट। तो ये तो आ गया इसका साइनोनियम, हमें एंटोनियम पूछा गया है। क्लियर, ये तो इसका भाई ही लगा। क्लियर, नेक्स्ट आपके पास आ गया भाई क्या, चॉइस। अब चॉइस क्या है, चॉइस में आपकी मर्जी है, यहाँ पे कोई आपको कंपल्शन नहीं होती कि ये करना ही करना है, कोई स्ट्रॉन्ग प्रेशर नहीं होता यहाँ, तो ये हो जाएगा हमारा correct answer, that is option B choice. Compulsion का antonym is choice. Clear. Next आ जाएगा आपके पास स्किल। स्किल क्या है, ability to do something. Okay, ये आपकी एबिलिटी है कि आप कुछ कर सकते हैं, ability to do something. Okay, तो उसको हम बोलते हैं कि भाई ये स्किल है। आप जैसे किसी को माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आता है, एक्सेल शीट वो अच्छे से बना लेता है और उसका कोई दोस्त है वो नहीं बना पाता, तो वो क्या है, इसके पास एक स्किल है जो इस बंदे के पास है, वो जो यूज कर रहा है उसका। ठीक है, ओके, क्लियर है। अब नेक्स्ट आ जाएगा स्पॉन्टेनिटी। ये क्या होता है आपको, एक तरीका है, एक वे है जिससे आप क्या करते हैं, बिहेव ऐसा करते हैं जिससे लगता है कि अगले को एक नेचुरल या फिर ऐसा तरीका लग रहा है कि अगले को लगे हाँ यार ये बिल्कुल रियल तरीका है या फिर ऐसा ही तरीका होना चाहिए बात करने का। ठीक है, और ना कि प्लान करके, जब कोई ऑलरेडी आप लोग प्लान करके आते हो ना कि मेरे को ये चीज़ जाके करनी है, वो चीज़ जाके करनी है, तो वो क्या होता है, वो डिफरेंट थिंग है। ये स्पॉन्टेनिटी क्या होता है, एट अ टाइम आप वैसा ही बिहेव कर रहे हो, आपको नहीं पता था कि आपको ये करना है नहीं करना है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, स्पॉन्टेनिटी। तो वो नेचुरल थिंग होती है। क्या होती है वो, वो एक नेचुरल थिंग होता है, नेचुरली आपसे वो सब निकलता है, तो वो क्या होता है आपका स्पॉन्टेनिटी। क्लियर है भाई? ठीक है, समझ आए। तो इस वीडियो में हम लोगों ने I think More than twenty plus words तो सीखे ही होंगे। पीपीटी आपको दे दूंगा एनोटेशंस के साथ, रिवीजन करते रहना साथ साथ में, क्योंकि वोकैब एक ऐसी चीज़ है जब तक दो तीन दिन में एक बार नहीं देखोगे तो आपको भूलता जाएगा। तो ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये था भाई हमारा आज का सेशन, ठीक है। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो सेशन में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक कर देना, और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना, और स्टफ पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब करके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना ताकि उनका भी भला हो जाए, ठीक है भाई। तो चलो तब तक आप पढ़ते रहें, खुश रहें। God bless you, keep learning, keep sharing.